Hello dear students, welcome to our channel NEET Universe. मेरा नाम है संजय पटेल और आज का टॉपिक हमारा है kinematics. सो kinematics आज से स्टार्ट कर रहे हैं हम और इसमें सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम लोग 1D मोशन, ठीक है, मोशन इन वन डायरेक्शन शुरू करेंगे। तो अब 1D मोशन देखिए, सबसे बेसिक चीज़ें अगर देखा जाए इसमें तो जो पूछा जाता है, ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट पूछा जाता है, डिस्टेंस पूछी जाती है, एवरेज वेलोसिटी, एवरेज स्पीड, ठीक है, एक्सेलरेशन पूछ लिया जाता है, एवरेज एक्सेलरेशन पूछ लिया जाता है। तो ये क्या होता है, डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट में क्या डिफरेंस होता है, वेलोसिटी और स्पीड में क्या डिफरेंस होता है। तो अब देखिए सारी चीज़ें हम क्वेश्चन से सीखेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन हमने लिया है तो यहाँ पे चारों चीज़ें हमको डिस्क्राइब करना है। यहाँ पे चारों देखिए क्वेश्चन है आपका, position time relation for a particle moving along straight line and given by, देखिए यहाँ पे एक इक्वेशन दी गई है, where x in metre and t in second, calculate. अब देखिए इसमें चार चीज़ें कैलकुलेट करनी है, डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस, एवरेज वेलोसिटी और एवरेज स्पीड, ठीक है। During first five second of its motion, ठीक है, मोशन स्ट्रेट लाइन में हो रहा है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन मोशन यहाँ पे दिखाया गया है। तो during first five second of its motion इसमें पूछा गया, इसमें डिस्प्लेसमेंट पूछा गया, डिस्टेंस पूछी गई, एवरेज वेलोसिटी और एवरेज स्पीड पूछा गया, ठीक है। तो अब देखिए डिस्प्लेसमेंट, जैसे अब आपको अगर हम समझाना चाहें तो इस पॉइंट से अगर आप चल रहे हैं ऐसे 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 करके दूसरे पॉइंट तक जा रहे हैं, ठीक है, ए से बी जा रहे हैं, तो ए से बी तक जो सीधी लाइन मिलती है, ठीक है, जो परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे यहाँ से यहाँ, तो ये हो जाएगा आपका डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, ये डिस्प्लेसमेंट होता है। और डिस्टेंस होती है जो हम लोग पूरी दूरी कवर करते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ से इसमें डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है, डिस्टेंस में डायरेक्शन का कोई मतलब नहीं, मतलब ये स्केलर क्वांटिटी होती है और डिस्प्लेसमेंट जो होती है वो वेक्टर क्वांटिटी होती है, ठीक है, ये वेक्टर क्वांटिटी होती है, ये ये डिस्टेंस है, डिस्टेंस स्केलर क्वांटिटी होती है। तो यहाँ से ऐसे ऐसे चलते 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 आप यहाँ तक पहुँचे, तो जितना भी ये डिस्टेंस होगी, ठीक है, या जितनी लंबाई इसकी होगी उसको हम लोग बोल देंगे डिस्टेंस, और यहाँ से जो ए से बी को मिलाने वाली सीधी लाइन होगी उसको हम लोग बोल देंगे डिस्प्लेसमेंट। तो ये होती है वेक्टर क्वांटिटी और डिस्टेंस होती है स्केलर क्वांटिटी। ऐसे स्पीड होती है तो स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम और वेलोसिटी होती है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, ठीक है। यहाँ से यहाँ अगर देखेंगे तो इसको अगर टाइम से डिवाइड करेंगे तो ये आएगी आपकी वेलोसिटी, और डिस्टेंस को अगर टाइम से डिवाइड करेंगे तो आएगा आपके स्पीड, ठीक है। तो ये हो गई बेसिक चीज। अब इस क्वेश्चन को कैसे करें, तो अब देखिए पहले आपको, तो इसमें हम दो तीन मेथड आपको बताएंगे इस क्वेश्चन करने का, ठीक है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का दो से तीन मेथड हम बताएंगे आपको। तो देखिए अब आपको दिया गया है x is equal to six plus twelve t minus two t square, ठीक है, आपको डिस्प्लेसमेंट निकालना है। तो डिस्प्लेसमेंट के लिए क्या करो, इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट आप निकाल लो और दोनों को माइनस कर देना, तो डिस्प्लेसमेंट निकल के आ जाएगा।
तो फर्स्ट फाइव सेकंड में पूछा है तो पहले टी इक्वल टू जीरो पे देखो पार्टिकल कहाँ है, तो टी इक्वल टू जीरो पे यहाँ जीरो हो जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व इंटू टी है तो जीरो, यहाँ भी जीरो, तो कितना हो जाएगा सिक्स मीटर। अब रखो t equal to five second, ठीक है, तो t equal to five second पे जब एक्स निकालोगे तो सिक्स प्लस बारह पंचे साठ माइनस यहाँ हो जाएगा पाँच का स्क्वायर तो पच्चीस, पच्चीस दूना पचास, ये हो जाएगा साठ माइनस पचास, ये हो जाएगा दस और ये छः, ये हो जाएगा सिक्सटीन, ठीक है, ये हो जाएगा सिक्सटीन। अब आपको निकालना है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, आपको चाहिए डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ करोगे सिक्सटीन माइनस सिक्स, ठीक है, final position minus initial position, तो ये निकल के आ जाएगा टेन मीटर, ठीक है। अब यहीं से हमको निकालना है एवरेज वेलोसिटी, ठीक है, एवरेज वेलोसिटी चाहिए, ठीक है। अब अगर एवरेज वेलोसिटी निकालें तो एवरेज वेलोसिटी होता है total displacement upon total time, ठीक है, total displacement upon total time. तो टोटल डिस्प्लेसमेंट आपने निकाला टेन मीटर, तो ये हो जाएगा ten metre upon total time, कहा है फर्स्ट फाइव सेकंड, तो फाइव सेकंड हो जाएगा यहाँ पे, तो ये हो जाएगा टू मीटर पर सेकंड, ठीक है, ये हो जाएगी एवरेज वेलोसिटी। अब देखना हमको डिस्टेंस, ठीक है, डिस्टेंस कितनी ट्रेवल होगी। तो स्ट्रेट लाइन में एक अजम्पशन बन जाता है आपके दिमाग में कि जब मोशन स्ट्रेट लाइन है, जैसे अब यहाँ से यहाँ हम जा रहे हैं, इसे स्ट्रेट लाइन मोशन है, तो जितनी डिस्टेंस होगी उतनी डिस्प्लेसमेंट होगी। जैसे जब पाथ इधर उधर होता है तब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में चेंज आता है, ठीक है, लेकिन जब स्ट्रेट लाइन पाथ है तो जितनी डिस्टेंस होगी उतनी डिस्प्लेसमेंट होनी चाहिए। लेकिन जब इस तरह का कोई इक्वेशन दे के पूछा जाए तो अब आपको इसमें पता नहीं है कि जैसे पार्टिकल आगे जा रहा है, ठीक है, और पता नहीं आगे जाके यहाँ से लौट आया हो तो तभी तो स्ट्रेट लाइन मोशन हुआ, यहाँ से ऐसे गया और इधर फिर वापस आ गया, तभी तो स्ट्रेट लाइन मोशन हो जाएगा। तो पहले हमको निकालना पड़ेगा यहाँ पे कि कहीं पार्टिकल अपना पाथ तो नहीं चेंज कर रहा है, ठीक है, पाथ अपना रिट्रेस तो नहीं कर रहा है, तो वहाँ पे डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट चेंज हो जाएगा। अब जैसे देखो फॉर एग्जांपल यहाँ से पार्टिकल चला, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया और यहाँ आ गया, ठीक है, तो डिस्टेंस तो ये पूरी होगी, यहाँ से ये भी डिस्टेंस होगी और इतना वापस आया ये भी, तो ये पूरा डिस्टेंस में इंक्लूड हो जाएगा। लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट देखोगे तो इनिशियल फाइनल पॉइंट होता है, ठीक है, इनिशियल से फाइनल पॉइंट तो, तो यही आएगा, तो डिस्प्लेसमेंट आपका ये आएगा, डिस्टेंस ये पूरी, डिस्टेंस ये पूरी इतना आ जाएगी, ठीक है। तो अब इससे क्या पता चलता है कि हमेशा नहीं सही कर बोल सकते हो आप कि जब मोशन स्ट्रेट लाइन होगा तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट के बराबर ही होगा, ठीक है। जब पार्टिकल का जो मोशन होता है जब वो अपोजिट ना हो, ठीक है, पार्टिकल का जो मोशन है मोशन बदले ना, जैसे आगे जा रहा है तो आगे ही चला जाए, ठीक है, फॉरवर्ड जाए, लौट के वापस ना आए, ठीक है, तब हो सकता है डिस्टेंस बराबर डिस्प्लेसमेंट। लेकिन अगर पार्टिकल अपना पाथ चेंज कर रहा है, ठीक है, तो बराबर नहीं हो सकता। अब हमको कैसे पता चलेगा कि पार्टिकल अपना पाथ रिट्रेस कर रहा है कि नहीं, ठीक है, सीधे चला जा रहा है या फिर उसकी वेलोसिटी जीरो होकर वापस आ रहा है, तो हम उसकी वेलोसिटी पहले निकालेंगे, ठीक है। तो आपको पोजीशन दिया गया था x equal to six plus twelve t minus two t square, तो अगर पोजीशन को आप डिफ्रेंशिएट करोगे टाइम के रेस्पेक्ट में तो वेलोसिटी निकल के आएगी, ठीक है। तो d x upon d t किया हमने, तो देखिए सिक्स तो कांस्टेंट था तो ये जीरो हो जाएगा, ट्वेल्व टी का ट्वेल्व हो जाएगा डिफ्रेंशिएशन, और टू टी स्क्वायर का टू आगे आ जाता है तो two into two into t, ठीक है। तो ये आ जाएगा, वी की वैल्यू आएगी ट्वेल्व माइनस फोर टी, ठीक है, ये हो गया वी। अब वी की वैल्यू आप जीरो करके देखो, तो वी की वैल्यू जो हमने जीरो रखा तो twelve minus four t equal to zero रखे तो टी की वैल्यू आ गई थ्री सेकंड।
इसका मतलब है कि तीन सेकंड के बाद वेलोसिटी जीरो हो जा रही है, ठीक है। अब फर्स्ट फाइव सेकंड में आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो माना पार्टिकल यहाँ से चला, ऐसे चला, चलते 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 जा रहा है, फाइव सेकंड चलना है, लेकिन तीन सेकंड पे तो उसकी वेलोसिटी जीरो हो जा रही है, ठीक है। तीन सेकंड में वेलोसिटी जीरो होगी, तो जब वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तो फिर वो पलट के वापस आएगा, ठीक है, क्योंकि स्ट्रेट लाइन मोशन है, तो वेलोसिटी यहाँ पे माना जीरो हो गई तीन सेकंड पे, तो फिर से दो सेकंड पीछे की तरफ आएगा। अब अगर इसका एक्सेलरेशन निकालो तो उससे भी आपको पता चल जाए। जैसे वेलोसिटी आपकी निकल के आई यहाँ पे ट्वेल्व माइनस फोर टी, तो अगर वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, एक्सेलरेशन आएगा। तो D B by D T करके देखो, तो D B by D T करेंगे तो ट्वेल्व तो कांस्टेंट ही हो जाएगा जीरो, और माइनस फोर टी का हो जाएगा फोर। तो आपका जो D V by D T मतलब एक्सेलरेशन जो आया तो minus four metre per second square आया। तो इसका इससे भी पता चल रहा है कि एक्सेलरेशन कहाँ है, निगेटिव डायरेक्शन में है, मतलब वेलोसिटी जा तो पहले पार्टिकल तो आगे जा रहा था लेकिन एक्सेलरेशन पीछे की तरफ लग रहा है, तो धीरे धीरे उसको रोक के और फिर उसकी वेलोसिटी को अपोजिट डायरेक्शन में कर देगा ये वाला एक्सेलरेशन, क्योंकि ये माइनस में है, ठीक है, minus four metre per second square आ रहा है, तो ये क्या कर देगा, वेलोसिटी को रिट्रेस करा देगा, उसका पाथ चेंज कर देगा, ठीक है। तो इससे भी देख सकते हो आप। तो इससे क्या पता चला कि देखिए पार्टिकल दो दो भाग में मूव करेगा, पहले तो जीरो से तीन सेकंड आगे जाएगा, फिर तीन से पाँच सेकंड तक पीछे आएगा। लेकिन अब आपको डिस्टेंस निकालना, डिस्प्लेसमेंट तो निकालना नहीं, डिस्प्लेसमेंट तो हमने यहाँ पे निकाल लिया, इनिशियल और फाइनल पोजीशन निकाल लिया, ठीक है, तो उससे डिस्प्लेसमेंट आ गया। लेकिन डिस्टेंस निकालने के लिए आप ऐसे नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब इसमें आपको इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है, पहले जीरो से थ्री सेकंड तक, फिर थ्री सेकंड से फाइव सेकंड तक। तो अब यहाँ पे देखो dx मतलब कितना डिस्टेंस चला, तो देखिए उसको मैंने दो पार्ट में यहाँ पे इंटीग्रेशन किया, पहले जीरो से थ्री सेकंड और यहाँ पे थ्री टू फाइव सेकंड, मतलब यहाँ से यहाँ जाने में और फिर थ्री सेकंड से फाइव सेकंड तक आने में जो डिस्टेंस होगी वही पूरा हमको कैलकुलेट करना है। तो देखिए आप क्या करेंगे, अब ये होगी आपकी वेलोसिटी आई थी ट्वेल्व माइनस फोर टी, तो वेलोसिटी को अगर टाइम के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर दिया जाए तो क्या आ जाएगा, डिस्टेंस आ जाएगी, ठीक है। जो भी स्पीड यहाँ पे निकल के आई थी अगर उसको डिस्टेंस के साथ इंटीग्रेट कर दिया जाए तो आपका डिस्टेंस आ जाएगा, क्योंकि जब डिस्टेंस को हम डिफरेंशिएट करते हैं तो स्पीड आ जाती है, तो स्पीड को जब इंटीग्रेट करेंगे तो डिस्टेंस आ जाएगी, उसका उल्टा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे dt है, ये भी dt है, तो dt के रेस्पेक्ट में अगर इंटीग्रेशन करोगे तो ट्वेल्व का हो जाएगा ट्वेल्व टी, और फोर टी का इंटीग्रेशन जब करोगे तो यहाँ पे टी स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, तो बाई टू जो होगा तो टू से फोर को कैंसिल करोगे तो टू टी बचेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू टी स्क्वायर, तो twelve t minus two t square. अब यहाँ भी सेम चीज़ है तो यहाँ हम दोबारा नहीं बता रहे हैं, ठीक है, twelve t minus two t square ये भी हो जाएगा। अब लिमिट यहाँ पे अलग अलग है, ठीक है, यहाँ से जीरो से थ्री है, यहाँ पे थ्री टू फाइव है, ठीक है। जब पार्टिकल अपोजिट डायरेक्शन में चल रहा है तो कितना हो जाएगा, थ्री से फाइव जा रहा है। अब देखो यहाँ पे वैल्यू रख दो बस, यहाँ बारह तीन छत्तीस, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा, फिर से थ्री रखोगे तो थ्री थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, और नाइन टू टू हो जाएगा एटीन, तो छत्तीस माइनस एटीन, ठीक, तो ये हो जाएगा अठारह, और प्लस अब यहाँ पे रखो तो पहले अपर लिमिट रखी जाती है, तो ये फाइव रखोगे तो बारह पंचे साठ, और ये पचास पच्चीस और दो।
ये हो जाएगा पचास, तो साठ माइनस पचास और फिर से माइनस लगाओगे। अब लोअर लिमिट रखोगे तो ये थ्री है, तो थ्री यहाँ रखोगे तो बारह तीन छत्तीस, और माइनस करोगे तो माइनस और ये माइनस पहले से था, यहाँ पे हो जाएगा प्लस, तो तीन तरीका नौ दूनी अट्ठारह। तो इसको जब आप कैलकुलेट करोगे तो ये निकल के आएगा छब्बीस मीटर, ठीक है। तो ये कितना आ गया छब्बीस मीटर। अब आगे यहाँ पे डिस्टेंस आपकी आ गई छब्बीस मीटर, ठीक है। अब आपको निकालना है एवरेज स्पीड। तो एवरेज स्पीड क्या होती है, एवरेज स्पीड जो कि total distance upon total time. Distance हो जाएगा छब्बीस मीटर और टाइम कितना है फाइव सेकंड, ठीक है। तो ये हो जाएगा पचास पच्चीस पाँच दूनी दस, five point two metre per second, ठीक है। अब यहाँ पे चारों चीज़ निकल के आ गई। आपका डिस्प्लेसमेंट आया दस मीटर, एवरेज वेलोसिटी आई two metre per second, average speed आई five point two metre per second और डिस्टेंस कितनी आई छब्बीस मीटर। तो ये तो होगा एक तरीका लगाने का। अब दूसरा तरीका हम आपको बताएंगे वीटी ग्राफ से इसको कैसे लगाया, ठीक है। ये काफ़ी बड़ा लग रहा होगा आपको क्योंकि कितना सारा टाइम लग गया इसमें, तो इसको हम बताते हैं वीटी ग्राफ से, तो वहां से आप बड़ी आसानी से इसको निकालोगे। हमने ड्रा किया यहाँ पे वीटी ग्राफ, ठीक है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ यहाँ पे ड्रॉ किया है, ठीक है। तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है तो वो देता है हमको डिस्टेंस, डिस्टेंस भी देगा और डिस्प्लेसमेंट भी देगा। अब वो डिपेंड करता है कि आप स्केलर एडिशन कर रहे हो, ठीक है, स्केलर सम कर रहे हो कि वेक्टर सम कर रहे हो। वेक्टर सम करोगे तो वेलोसिटी वो आपको डिस्प्लेसमेंट देगा, अगर स्केलर सम करोगे तो वो डिस्टेंस देगा। अब देखो दोनों का एरिया निकालो। अब मैंने कैसे यहाँ पे किया, देखो टी इक्वल टू जीरो पे वेलोसिटी कितनी आएगी, वेलोसिटी का फार्मूला देखिए यहाँ पे v equal to twelve minus four t, जो हमने वहाँ पे निकाला था पोजीशन को डिफरेंशिएट करके, ठीक है। तो टी इक्वल टू जीरो पे वेलोसिटी आई ट्वेल्व मीटर पर सेकंड, और t equal to five second पे देखिए v equal to minus eight metre per second, मतलब कि पार्टिकल लौट चुका है, ठीक है, उसकी जो वेलोसिटी उसकी डायरेक्शन बदल चुकी है। पहले प्लस में बारह मीटर पर सेकंड था, यहाँ पे माइनस में आठ मीटर पर सेकंड हो गया, ठीक है। तो पार्टिकल ऐसे जा रहा था फिर वापस आ गया। तो देखिए ऐसे ग्राफ चला, मैक्सिमम वेलोसिटी कितनी हुई थी इसकी बारह मीटर पर सेकंड, फिर धीरे धीरे कम होते होते जीरो हुई वेलोसिटी, जीरो कितने सेकंड पे हुई थी थ्री सेकंड पे, थ्री सेकंड पे वेलोसिटी जीरो हुई, और फिर यहाँ पे फाइव सेकंड पे minus eight metre per second होगी। बस इन दोनों एरिया को निकाल लो, तो अगर वेक्टर सम करोगे तो आपका डिस्प्लेसमेंट निकल के आ जाएगा, और अगर स्केलर सम करोगे तो डिस्टेंस निकल के आ जाएगा। तो एरिया देखिए ट्रायंगल का एरिया होता है one by two base into height, base कितना है थ्री, हाइट है ट्वेल्व, ठीक है। तो ये आ जाएगा, ये सिक्स, ये हो जाएगा एटीन, ठीक है, ये हो जाएगा एटीन मीटर। अब देखिए अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे भी वही करो, वन बाई टू, ये एस वन मान लो, ऊपर एस वन था नीचे एस टू है, ठीक है, वन बाई टू, देखिए हाइट कितना है एट और इंटू बेस कितना है, यहाँ से फाइव, यहाँ थ्री, और फाइव माइनस थ्री हो जाएगा टू, तो ये कैंसिल करो टू टू, तो ये हो जाएगा एट मीटर। अब देखिए डिस्प्लेसमेंट अगर निकालना है, अगर आपको चाहिए डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट में क्या करोगे, वेक्टर एडिशन करोगे। तो देखिए यहाँ पे ये निगेटिव आएगा, ठीक है, माइनस आठ है तो ये हो जाएगा माइनस, तो eighteen minus eight equal to हो जाएगा ये तो एटीन माइनस एट हो जाएगा टेन मीटर। डिस्प्लेसमेंट कितना आया था वहाँ पे, टेन मीटर वहाँ भी आया था, ठीक है। अब डिस्टेंस देखना है तो डिस्टेंस में क्या करोगे, यहाँ पे स्केलर सम होता है, यहाँ पे वेक्टर सम नहीं करोगे, तो यहाँ पे मॉड लगाओगे दोनों, तो eighteen plus mod of minus eight, तो ये हो जाएगा twenty six metre per second, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी सिक्स मीटर आएगा, ठीक है, डिस्टेंस है ये, तो यहाँ पे हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स मीटर। अब यहीं से हम आपको बताना चाहें, जैसे एवरेज वेलोसिटी आपको निकालनी है, ठीक है, बी एवरेज निकालना है तो क्या होता है, V initial plus V final by two. V initial देखो टी इक्वल टू जीरो पे वी इनिशियल कितना आया था, ट्वेल्व मीटर पर सेकंड, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, और वी फाइनल कितना है फाइव सेकंड पे माइनस एट, तो twelve minus eight by two, ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व माइनस एट हो जाएगा फोर, फोर बाई टू, तो हो जाएगा टू मीटर पर सेकंड। यही तो आया था वहाँ पे एवरेज वेलोसिटी, ठीक है, टू मीटर पर सेकंड वहाँ भी आया था, टू मीटर पर सेकंड यहाँ भी आ गया, तो ऐसे भी आप कर सकते हो। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे एक ही क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ के कई तरीके से लगाया जा सकता है, ठीक है। तो आप लोग जितना अपने माइंड को ओपन रखोगे, ठीक है, दिमाग खोल के बैठिए एकदम बत्ती जला के, ठीक, तो ज़्यादा समझ में आएगा। और एक ही क्वेश्चन को कई तरह ट्राई कीजिए तो उससे आपके दिमाग में बहुत अच्छी इमेज बन जाएगी, ठीक है। फिर कैसा भी क्वेश्चन है आप आराम से करते जाओगे उसको। चलिए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये क्वेश्चन आपको जो आपके सामने दिख रहा है, तो इसमें दिया गया है कि कोई पार्टिकल है जो थर्ड सेकंड में 15 मीटर डिस्टेंस कवर करता है, ठीक है, थर्ड सेकंड में, not three second, third second, first second, second second, third second, ऐसे नाइन्थ सेकंड में पूछा गया आपसे कि नाइन्थ सेकंड में कितनी डिस्टेंस कवर करेगा और टोटल नाइन सेकंड में, नाइन्थ सेकंड और नाइन सेकंड में डिफरेंस होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये हो जाएगा आपका नाइन्थ सेकंड, मतलब कि इतने, ये नाइन्थ सेकंड जो आएगा ये कितनी डिस्टेंस होगी और टोटल नाइन सेकंड मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, तो ये आपसे पूछा गया है। तो distance cover in teeth second, ठीक है, कोई टी वाला सेकंड है तो उसमें डिस्टेंस जो कवर होती है उसका फॉर्मूला होता है S T H equal to U plus A by two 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 T minus one, ठीक है, ये होता है फार्मूला आपका। अब देखिए आपको कहा क्या गया है कि थर्ड सेकंड में फिफ्टीन मीटर डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो यहाँ से आप फार्मूला लगाओ पहले, ठीक है, इक्वेशन ऑफ मोशन से आराम से इसको कर सकते हो। उसके बाद हम आपको एक ट्रिक बताएंगे इसका कि कैसे इसको कर सकते हो, थोड़ी सी एक वैल्यू आपको याद करना पड़ेगा, उसके बाद ऐसे क्वेश्चन आप धड़ाधड़ लगाओगे। अब देखो यहाँ पे रखो फिफ्टीन, ठीक है, अब यहाँ पे कहा है रेस्ट से शुरू हो रहा है मोशन, ठीक है, तो एक्सेलरेशन आपका कांस्टेंट दिया हुआ है, ठीक है, तो रेस्ट है तो यू हो जाएगा आपका zero plus A by two, और यहाँ क्या है थर्ड सेकंड, मतलब टी की जगह थ्री रखोगे तो three into two six minus one ये हो जाएगा फाइव, ठीक है, तो ये हो जाएगा फाइव, फाइव से इधर कर ये कैंसिल हो जाएगा, हो जाएगा थ्री, और ये हो जाएगा आपका six metre per second square, ठीक है, ये निकल के आएगा आपका एक्सेलरेशन। एक डाटा आपको याद रखना है कि distance cover in first second, second second, third second का जो रेशियो आता है वो आता है one is to three is to five is to seven is to nine, ऐसे करके आता है, ठीक है। फर्स्ट सेकंड में second second, third second, fourth second, fifth second, ऐसे मतलब कि ये रेशियो आता है आपका, ठीक है। Distance cover in कंजिक्यूटिव सेकंड्स ऐसे बोल सकते हो, ठीक है। फर्स्ट सेकंड, सेकंड सेकंड में, थर्ड सेकंड में, फोर्थ सेकंड में, तो ये रेशियो आता है, आठ नंबर आते हैं, ठीक है, one three five seven nine ऐसे करके आता है। तो आप इसको मान लो कि एक्स डिस्टेंस कवर कर रहा है यहाँ पे, तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये थ्री एक्स हो जाएगा क्योंकि इसका रेशियो कितना है, थ्री है। फिर थर्ड सेकंड में फाइव है तो यहाँ पे कर दो फाइव एक्स। ऐसे अब देखो ये कैसे आ रहा है, ये टू एन माइनस वन की तरह आ रहा है, ठीक है, टू एन माइनस वन। देखिए अगर फर्स्ट सेकंड है तो फर्स्ट में एन की जगह वन रखो तो टू वन टू हो जाएगा, टू माइनस वन तो वन, तो मतलब एक्स आ गया। ऐसे देखो सेकंड सेकंड के लिए क्या होता है, दूसरे सेकंड के लिए यहाँ पे टू रखो, दो दो दूनी चार माइनस एक तो कितना हो जाएगा तीन, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स। ऐसे अगर नाइन्थ सेकंड के लिए देखा जाए तो यहाँ पे एन की जगह नाइन्थ रख दो, तो जब नाइन रखोगे तो नाइन टू एटीन हो जाएगा, एटीन माइनस वन सेवनटीन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका सेवनटीन एक्स, ठीक है। ऐसे जब आगे बढ़ते जाओगे तो नाइन्थ सेकंड के लिए क्या हो जाएगा सेवनटीन एक्स, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे आपसे पूछा गया है distance cover in ninth second, ठीक है। तो पहले आप एक्स की वैल्यू निकालो, तो फाइव एक्स की वैल्यू कितना दिया है, फिफ्टीन मीटर आपको क्वेश्चन में दिया गया है, ठीक है, कि थर्ड सेकंड में फिफ्टीन मीटर डिस्टेंस कवर करता है। तो यहाँ पे रखो five x equal to fifteen आ गया, तो एक्स इक्वल टू आ गया थ्री, ठीक है। जब एक्स इक्वल टू थ्री आ गया तो यहाँ पे तुरंत सत्रह गुणे तीन बराबर इक्यावन मीटर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, नाइन्थ सेकंड में इक्यावन मीटर डिस्टेंस ये कवर करेगा। ये आपको ऐसे याद रखना है, ठीक है। अगर ये रेशियो आप याद कर लेते हो तो ये कई क्वेश्चन में यूज होगा। इसका आपका NEET 2013 में एक क्वेश्चन आया था, H one H two H three का रेशियो पूछा था वहां पे, ठीक है। और दिया गया था कि first five second, second five second and third five second में जो डिस्टेंस कवर होगा उसका रेशियो क्या होगा। तो वहां पे अब आपको पता है कि कोई भी हो, ठीक है, मतलब कि फाइव हो सेवन हो कुछ भी हो, लेकिन बराबर सेकंड होने चाहिए। जैसे यहाँ पे वन वन मैंने ले लिया, वहां पे फाइव फाइव दे रखा था या टेन टेन दे रखे हैं, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रेशियो आपका यही आएगा, ठीक है। टोटल वैल्यू अलग आएगी लेकिन रेशियो यही आएगा, ठीक है। फर्स्ट सेकंड सेकंड सेकंड। अगर टोटल वैल्यू पूछा है तो फर्स्ट सेकंड में जो फ्री फॉल की कंडीशन होती है, जैसे फ्री फॉल कंडीशन हो रही है, यहाँ से कोई पार्टिकल छोड़ दिया जा रहा है तो उसका भी रेशियो देख लो फ्री फॉल का, ठीक है। तो वो फर्स्ट सेकंड में फाइव मीटर डिस्टेंस कवर करेगा, सेकंड सेकंड में फिफ्टीन मीटर, ऐसे थर्ड में ट्वेंटी फाइव मीटर, फोर्थ में थर्टी फाइव मीटर, फिफ्थ में फोर्टी फाइव मीटर, सिक्स्थ में फिफ्टी फाइव मीटर, ऐसे ऐसे करते करते पार्टिकल नीचे जाएगा तो इतने डिस्टेंस कवर किया, ये रेशियो आपका आ रहा है, ठीक है। अब अगर यहाँ से इसी से निकालो तो पाँच तीन पंद्रह, पचास पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस, तो यही रेशियो तो निकल के आ रहा है, ठीक है। तो टोटल वैल्यू अगर पूछ लिया जाए कि कितना मीटर चलेगा, एक मीटर में दो, फर्स्ट सेकंड में, सेकंड सेकंड में, थर्ड सेकंड में, तो ये आएगा, ठीक है। जब फ्री फॉल की कंडीशन में बता रहा हूँ इसको, ठीक है। तो इसको भी आप याद कर सकते हो, कभी भी कोई इस तरह का क्वेश्चन आए तो आप आराम से निकाल सकते हो। जैसे एक क्वेश्चन आपके सॉल्व पेपर में आप लोग देखना, उसमें दिया गया था क्वेश्चन में कि लास्ट टू सेकंड में कोई पार्टिकल है तो वो 40 मीटर डिस्टेंस कवर करता है, तो उसकी हाइट क्या होगी, ठीक है। कोई पार्टिकल है किसी हाइट से छोड़ा जा रहा है ऊपर से, ठीक है, यहाँ से ड्रॉप किया गया, तो लास्ट टू सेकंड में वो 40 मीटर डिस्टेंस कवर करता है, तो उसकी टोटल हाइट कितनी होगी। तो लास्ट टू सेकंड, टू सेकंड में 40 मीटर, तो टू सेकंड में देखिए अब यहाँ चले जाओगे आप, अगर देखिए वन टू थ्री फोर, अब फिफ्थ सेकंड के बाहर जाओगे तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब लास्ट टू सेकंड देखना है तो यहाँ से देखो तो ये पंद्रह और पाँच बीस हो जाएगा, ठीक है, तो इतना तो हो नहीं सका।
अब यहाँ से पंद्रह और पच्चीस चालीस, तो यही हो जाएगा लास्ट टू सेकंड, ठीक है। लास्ट टू सेकंड में पंद्रह पच्चीस चालीस सेकंड वहाँ पे कहा गया था, ठीक है, चालीस मीटर, लास्ट टू सेकंड में चालीस मीटर बताया गया क्वेश्चन में, ठीक है। क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर हम दिखा देंगे। तो ये पंद्रह पच्चीस चालीस, तो लास्ट टू सेकंड में चालीस मीटर जब चला तो कह रहा है कि उसकी हाइट क्या होगी, तो पहले कितना चला होगा, यही पांच मीटर तो चला होगा, पहले सेकंड में पांच मीटर चला होगा और लास्ट के टू सेकंड में ये चालीस मीटर, तो चालीस कब चलेगा, तो पहले सेकंड में चला पांच मीटर, दूसरे सेकंड में चलेगा पंद्रह सेकंड पंद्रह मीटर, और तीसरे सेकंड में पच्चीस मीटर। तो दूसरे और तीसरे सेकंड मिला के वही लास्ट टू सेकंड हो जाएंगे, तो उसमें चालीस मीटर चला, पहले कितना चला होगा पांच, पांच मीटर, तो टोटल हो जाएगा फोर्टी फाइव मीटर। तो टावर की हाइट कितनी हो जाएगी, फोर्टी फाइव मीटर। तो ये बहुत ही काम की चीज है, ठीक है, इसको आप लोग बिल्कुल याद रखिए। अब या इस तरह पूछ लिया जाए कि distance cover in T second, ठीक है, distance cover in T second, तो वो directly proportional to T square होता है फ्री फॉल की कंडीशन में, ठीक है, टी स्क्वायर के बराबर होता है। जैसे फर्स्ट सेकंड में तो वन रखो, और दो सेकंड में कितनी डिस्टेंस कवर करेगा तो दो का स्क्वायर कर दो तो फोर हो जाएगा, फिर तीन सेकंड में नाइन हो जाएगा, और चार सेकंड में सिक्सटीन हो जाएगा। तो इस तरह का रेशियो आता है। जब जैसे ये क्या हुआ, ये टीएथ सेकंड है, कोई एनथ सेकंड, जैसे पांचवें सेकंड में, छठवें सेकंड में, तो उसका रेशियो ये आएगा, ठीक है, आठ नंबर में। लेकिन जब पूछ ले कि अब जैसे पूछ लेता अभी यहाँ पे कि नौ सेकंड में कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, नौ सेकंड में, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता टी स्क्वायर के, तो नौ सेकंड का तो नौ का स्क्वायर करो तो इक्यासी आ जाता, ठीक है। तो उस तरह का रेशियो ये आएगा। तो distance cover in T second, तो ये हो जाएगा one is to four is to nine is to sixteen का रेशियो, और distance cover in nth second, ठीक है, एनथ सेकंड या टीएथ सेकंड, तो वो हो जाएगा one is to three is to five is to seven is to nine. और अब कोई पूछ ले कि एक सेकंड में कितनी दूरी चलेगा, ये तो आया आपका रेशियो, लेकिन असल वैल्यू ये आती है, ठीक है। तो ओरिजिनल वैल्यू ये है, जितनी मीटर चलती है कोई पार्टिकल, जितना मीटर चलता है वो ये है, लेकिन उसका रेशियो निकल के ये आएगा। तो इसको आप याद रखो, ये बहुत काम की चीज है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे याद रखेंगे। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन पे। तो ये क्वेश्चन तो आपका सॉल्व हो गया, यहाँ पे कितना डिस्टेंस चलेगा, इक्यावन मीटर, लेकिन अब टोटल नाइन सेकंड में कितनी डिस्टेंस चलेगा, तो ये भी हमको निकालना है यहाँ पे। तो अब इसके लिए हमने क्या किया, एक्सेलरेशन आपको निकाल के बता दिया था मैंने, सिक्स मीटर आ गया, six metre per second square आपका एक्सेलरेशन आ गया। तो अब देखिए, अब डिस्प्लेसमेंट टोटल हमको देखना है, चलो रेस्ट से शुरू हुआ तो half A T square, A कितना है सिक्स है, और टी स्क्वायर करोगे तो नौ, नौ सेकंड में देखना है तो नौ नौ इक्यासी, तो ये कैंसिल हो गया, हो जाएगा थ्री, थ्री से इसको मल्टीप्लाई करो, तीन एक कम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, ठीक है। तो ये आ जाएगा टू फोर्टी थ्री मीटर्स। तो इतनी डिस्टेंस कवर करेगा टोटल नाइन सेकंड में, लेकिन नाइन्थ सेकंड में इक्यावन मीटर तय करेगा। अब इसका लगाने का दो तरीका था, ठीक है, एक तो इसमें आप फार्मूले में रखो और दूसरी बात आप ये रेशियो याद रखो, ठीक है। रेशियो याद रखो तो सिर्फ इस क्वेश्चन के लिए नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन में यूज होगा, तो इसलिए आप रेशियो से लगाओ तो बहुत आसानी से लग जाएगा, ठीक है। ऐसे हमने मान लिया x three x five x करके ऐसे लगाया तो बड़े आसानी से लग गया क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आप मोशन से आप लगा सकते हो, बेशक लगा सकते हो, लेकिन उसमें टाइम ज्यादा लगता है, तो मेरे हिसाब से आप इसको लगाओ। और जो क्वेश्चन वाले क्वेश्चन आते हैं ना, तो उसको वीटी ग्राफ से लगाओ तो बड़ी आसानी होगी। अभी और क्वेश्चन हम करा रहे हैं आपको।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने है, तो यहाँ पे देखिए, अब कोई पार्टिकल है जो you speed से चला, ठीक है, you speed से चला तो ए से बी गया तो 12 मीटर चला फर्स्ट टू सेकंड में, ठीक है, फिर नेक्स्ट टू सेकंड में 24 मीटर चला, ठीक है। तो अब इसमें आपको बताना है कि जो वेलोसिटी आपकी पाँच सेकंड बाद होगी वो क्या होगी, ठीक है, पाँच सेकंड बाद वेलोसिटी आपको बतानी है, ठीक है। यहाँ पे टू सेकंड में यहाँ पहुंच गया, फिर टू सेकंड में यहाँ पहुंच गया, और फिर अब एक सेकंड आगे और चला होगा तो वहां पे उसकी वेलोसिटी बतानी है। और नेक्स्ट जो टू सेकंड होगा, जैसे एक टू सेकंड तो ये हो गया, यहाँ से यहाँ तक एक टू सेकंड ये हो गया, और नेक्स्ट जो टू सेकंड आएगा तो उसमें कितनी डिस्टेंस कवर करेगा, ये दो चीजें आपको बतानी है। एक तो आपको वेलोसिटी बतानी है एट फाइव सेकंड, और दूसरा आपको बताना है कितनी डिस्टेंस कवर करेगा नेक्स्ट टू सेकंड में, ठीक है। तो ये आपको बताना है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये दिया नहीं था, ये हमने माना हुआ है, ठीक है, यू दिया था कि इनिशियल वेलोसिटी you है, तो यू से वी गया, मैं मान ले रहा हूँ कि यहाँ पे वी जो बी पॉइंट है यहाँ पे वेलोसिटी वी हो गई, और जो सी पॉइंट है वहाँ पे वी डैश हो गई, ठीक है, इतना हम मान लिए, ठीक है। अब इसको क्वेश्चन करना शुरू करते हैं। तो पहले हम चलेंगे ए से बी, तो ए से बी अगर आप जा रहे हो तो अब ए से बी अगर हम लोग जा रहे हैं तो एक्सेलरेशन यहाँ पे कांस्टेंट दिया था, लिखना भूल गए, ठीक है, एक्सेलरेशन यहाँ पे कांस्टेंट है, ठीक है। तो अब ए से बी जा रहे हो तो ए से बी कितना डिस्टेंस कवर करो, ट्वेल्व मीटर। तो ट्वेल्व मीटर जाने के लिए तो अब हम क्या करें, तो डिस्टेंस इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, स्पीड इंटू टाइम। तो यहाँ पे एवरेज स्पीड देख लें हम, ठीक है। अब स्पीड यहाँ पे कांस्टेंट नहीं है, यहाँ यू था यहाँ वी होगा, तो इसका एवरेज ले लेते हैं। तो एवरेज कैसे लिखोगे, u plus v by two into t का, तो टी कितना टू सेकंड है, ठीक है। तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे u plus we निकल के आएगा ट्वेल्व। ये होगा इक्वेशन फर्स्ट। ऐसे आप ए से सी जाओ, ठीक है, ए से सी जा रहे हैं, ए से सी ध्यान रखना, ए से सी जा रहे हैं, ठीक है। तो अब ए से सी कितनी डिस्टेंस आप कवर कर रहे हो, तो ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स मीटर। और यहाँ भी वही एवरेज स्पीड, तो एवरेज स्पीड कितना हो जाएगा, u plus v dash by two, average speed into time. अब टाइम कितना लगा, एक दो सेकंड ये और दूसरा वाला दो सेकंड ये, तो टोटल टाइम फोर सेकंड। तो टू से टू कैंसिल, टू से फोर कैंसिल करोगे तो टू आएगा, और टू से थर्टी सिक्स करोगे तो एटीन आएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा u plus v dash equal to eighteen, ठीक है। इसको इक्वेशन सेकंड मान लो। अब देखो आपको निकालना क्या है, वीटी निकालना है फाइव सेकंड पे, अभी उस पर हम गए ही नहीं है, ठीक है। तो अब अगर हमको एक्सेलरेशन पता चल जाए तो हमारा काम हो जाए, ठीक है। एक्सेलरेशन अगर हमको पता चल जाए तो हमारा काम हो जाए। तो यहाँ से क्या करेंगे, इक्वेशन वन और टू से हम यू को पहले आ, हटाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इक्वेशन टू माइनस वन जब करोगे तो यहाँ पे क्या होगा, we dash minus we आ जाएगा, ठीक है। We dash क्योंकि you cancel हो जाएगा, एटीन माइनस ट्वेल्व जब होगा तो ये हो जाएगा सिक्स, ठीक है, ये हो जाएगा सिक्स। अब क्या करना है, अब देखिए आ गया चेंज इन वेलोसिटी, v से v dash तक चेंज इन वेलोसिटी तो आ गया, v dash minus we कर दे तो चेंज इन वेलोसिटी, तो change in velocity upon time करो तो एक्सेलरेशन आ जाएगा, ठीक है। तो v minus v dash by two कर दो, क्योंकि टू सेकंड में इतना चेंज हो रहा है, ठीक है। V से v dash कितने सेकंड में चेंज हो रहा है, टू सेकंड में हो रहा है, तो इसको टू से जब डिवाइड करोगे तो टू से दोनों तरफ डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा एक्सेलरेशन और ये आ जाएगा थ्री मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। ये आ गया आपका एक्सेलरेशन।
अब आ गया एक्सेलरेशन आपका थ्री मीटर पर सेकंड तो अब यहाँ पे इक्वेशन ऑफ मोशन लगाओ ए से बी तक, ठीक है। ए से बी में डिस्टेंस कितनी है, ठीक है, एस बराबर U T plus half A T square आपको पता होगा, एस बराबर U T plus half A T square ये लगाना है। तो अब आपको देखिए ट्वेल्व मीटर था यहाँ पे, ठीक है, ए से बी जाने में ट्वेल्व मीटर, तो twelve metre equal to U, U आपको निकालना है, टी कितना लगा two second, U T plus half A की वैल्यू अभी आपने निकाला थ्री, और टी स्क्वायर करोगे तो ये हो जाएगा फोर, तो टू से फोर को कैंसिल करोगे तो टू आएगा, थ्री इंटू टू हो जाएगा सिक्स, और सिक्स को इस तरफ लाओगे तो ट्वेल्व माइनस सिक्स तो हो जाएगा सिक्स, और यू की वैल्यू निकालना है तो सिक्स बाई टू करोगे तो यू की वैल्यू निकल के आ जाएगी थ्री मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी आ गई थ्री मीटर पर सेकंड। अब आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, वेलोसिटी चाहिए फाइव सेकंड पे, तो v is equal to U plus A T, ठीक है, v is equal to, तो वही v is equal to U plus A T, U कितना था थ्री मीटर पर सेकंड था, u plus A T, A की वैल्यू आपने थ्री निकाला और टी कितना फाइव, तो we dash हो जाएगा फाइव इंटू थ्री हो जाएगा फिफ्टीन और थ्री एटीन मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो वेलोसिटी आपकी कितनी निकल के आएगी eighteen metre per second at five second. अब आपको चाहिए distance cover in next two second, तो देखिए टू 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 तीन टू सेकंड का इंटरवल है, तो टोटल आप छह सेकंड का निकाल लो, और छह सेकंड में पहले चार सेकंड का आपका दिया हुआ है, तो जो छह सेकंड का आप निकालोगे उसमें से इस चार सेकंड का माइनस कर देना। जैसे यहाँ पे चार सेकंड का दिया गया है ना ट्वेल्व मीटर और ट्वेंटी फोर मीटर, तो इसको ऐड करके जो छह से छह सेकंड का निकालोगे उसको माइनस कर देना, बस आपका नेक्स्ट टू सेकंड में निकल के आ जाएगा। तो एस सिक्स मतलब छठवें सेकंड में, तो ये क्या होता है यू टी, यू की वैल्यू आपने निकाला था थ्री, टी हो जाएगा सिक्स प्लस हाफ ए की वैल्यू आपने निकाला थ्री, टी स्क्वायर की जगह थर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा एटीन, एटीन अठारह तीन चौवन, ठीक है, ये छः त्रिक अट्ठारह, तो ये हो जाएगा टोटल सेवेंटी टू। तो आपका आप जो डिस्टेंस निकल के आएगा नेक्स्ट टू सेकंड में, तो वो हो जाएगा सेवेंटी टू माइनस, अब यहाँ ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व हो जाएगा थर्टी सिक्स, तो seventy two minus thirty six तो ये आ जाएगा थर्टी सिक्स मीटर, ठीक है। यहाँ पे कितना आ जाएगा ये थर्टी सिक्स मीटर। तो नेक्स्ट टू सेकंड में कितना चलेगा थर्टी सिक्स मीटर चलेगा। तो इस तरह आप क्वेश्चन लगाइए तो बड़े आराम से निकलेंगे, ठीक है। अब इसमें देखिए कॉन्सेप्ट भी पता चल रहा है आपको, एवरेज स्पीड निकालनी है, ठीक है, तो initial plus final by two, ठीक है, ये एवरेज स्पीड निकालना आपको पता चला यहाँ से। तो सिर्फ एक क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, इसमें कई सारे कॉन्सेप्ट छिपे हैं, तो आपको सारा चीज सीखना है, ठीक है। आपको इस क्वेश्चन पे फोकस तो करना ही है, उसके साथ साथ सारी चीजें जो हम बताते चल रहे हैं, जो फार्मूले बता रहे हैं उनको भी आप साथ साथ देखना है। जैसे इक्वेशन ऑफ मोशन का फार्मूला हमने बता दिया, सेकंड जो फार्मूला होता है S equal to U T plus half A T square, तो ये सब बहुत बेसिक चीजें हैं, तो ये आप लोग देखते चलिए। और मुझे और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि ये चीजें आपको आती होंगी, ठीक है। अब ये इक्वेशन ऑफ मोशन का फार्मूला तो आना ही चाहिए आपको।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है स्ट्रेट लाइन मोशन है, यहाँ पे तीन इंटरवल है, ठीक है, T one, T two, T three. यहाँ पे क्या है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, फिर यूनिफॉर्म वेलोसिटी मतलब एक्सेलरेशन यहाँ पे जीरो है, फिर यूनिफॉर्म रिटार्डेशन, ठीक है। तीन यहाँ पे सेगमेंट दिए हैं, तीनों का अलग अलग दिया गया एक्सेलरेशन। अब यहाँ पे टाइम रेशियो दिया गया T one, T two, T three का one is to four is to two. अब इसमें आपको निकालना क्या है, वी एवरेज निकालना है, ठीक है, एवरेज वेलोसिटी निकालनी है यहाँ पे। और वी मैक्स कितना दिया है, सेवेंटी किलोमीटर पर आवर यहाँ पे दिया गया आपको, ठीक है। अब ये पर आवर दिया गया है, कोई मतलब नहीं उससे कि कितना दिया गया है, बस आपको ये देख लेना है कि सेवेंटी है, बाकी इसका यूज नहीं होना। अब देखिए इसको आप इक्वेशन मोशन से आप लगा सकते हैं, तो वो आप लोग खुद लगाएंगे, ठीक है। इक्वेशन ऑफ मोशन से आप लगा के देख लेना, मैं इसको वीटी ग्राफ से लगा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे वीटी ग्राफ से मैं इसको लगाने की कोशिश करूंगा। देखिए एक्स एक्सिस पे हमने वी लिया, वाई एक्सिस पे हमने टी लिया, ठीक है। अब देखिए यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, तो यह एक्यूट एंगल बनेगा, ठीक है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होता है, ठीक है। तो इसका अब देखिए एक्सेलरेशन है, पॉजिटिव एक्सेलरेशन है, तो स्लोप क्या आना चाहिए, नाइन्टी से कम आना चाहिए, ठीक है, स्लोप पॉजिटिव होना चाहिए इसका, तो एक्यूट एंगल यहाँ पे बनना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे कांस्टेंट हो गई वेलोसिटी, ठीक है, वेलोसिटी यहाँ पे कांस्टेंट हो गई, इसका मतलब एक्सेलरेशन जीरो है। ये दूसरा वाला पार्ट हो गया टी टू से टी थ्री के बीच में, ठीक है, ये जो टी टू वाला टाइम इंटरवल है तो वहाँ पे एक्सेलरेशन आपका कांस्टेंट है, एक्सेलरेशन यहाँ पे जीरो है, ठीक है, वेलोसिटी कांस्टेंट है। फिर रिटार्डेशन हो रहा है, ठीक है, टी थ्री वाले कंपार्टमेंट में क्या हो रहा है, रिटार्डेशन हो रहा है। अब टी, अब बीटी ग्राफ हमको जो होता है, जिसका एरिया होता है, तो हमको क्या देता है, वो डिस्प्लेसमेंट देगा, ठीक है। अगर स्केलर से हम करेंगे तो डिस्टेंस देगा, अगर वेक्टर से हम करेंगे तो आपको डिस्प्लेसमेंट देगा। तो हमको चाहिए वी एवरेज, मतलब एवरेज वेलोसिटी चाहिए, तो हम लोग डिस्प्लेसमेंट वाला लेंगे, ठीक है। तो अब तीनों का एरिया निकाल लो, तीनों के एरिया निकाल लो, बस आपका काम हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो T one, T two, T three का रेशियो है one is to four is to two, तो टी वन इक्वल टू हम टी मान ले रहे हैं, तो T two equal to four T हमको लेना पड़ेगा और T three equal to two T लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये आपको समझ में आ गया होगा इतना। वी मैक्सिमम जो भी एक्सेलरेशन, जैसे यहाँ से एक्सेलरेशन शुरू हुआ तो यहाँ पे वेलोसिटी इसकी मैक्सिमम हो गई होगी और यहाँ से यहाँ तक मैक्सिमम रही होगी, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी सेवेंटी। यहाँ पे रखोगे आप सेवेंटी, ये हो जाएगा वी मैक्स। अब वी मैक्स की वैल्यू सेवेंटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब देखो, अब हमको क्या करना है, एवरेज वेलोसिटी निकालनी है, ठीक है। तो एवरेज वेलोसिटी से पहले हम क्या करें, डिस्प्लेसमेंट, तो total displacement upon total time. जब भी एवरेज वेलोसिटी निकालनी हो तो total displacement upon total time. तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कैसे निकलेगा, ये एरिया, ये एरिया, ये एरिया, तीनों का ऐड कर दो अपान टोटल टाइम। यहाँ पे है टी, फोर टी और टू टी, तो कितना सेवेंटी हो जाएगा। तो टोटल टाइम सेवेंटी आएगा और टोटल एरिया ऊपर आप निकाल के टोटल एरिया को इससे डिवाइड करो तो आपकी एवरेज वेलोसिटी आ जाएगी। तो देखो अब एरिया ट्रायंगल का क्या होता है, one by two base into height. Base कितना है, टी है, हाइट कितना है, सेवेंटी है, प्लस अब यहाँ पे देखिए रेक्टेंगल है तो इसका लंबाई गुणे चौड़ाई सीधे हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सेवेंटी इंटू फोर्टी, ठीक है, प्लस फिर से ट्रायंगल है तो one by two half base into height, base है टू टी, हाइट है सेवेंटी, ठीक है। तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे टू से सेवेंटी को कैंसिल करो थर्टी फाइव आ जाएगा, तो ये हो जाएगा थर्टी फाइव टी, ये सात चौक अट्ठाईस दो सौ अस्सी टी, और ये टू से टू कैंसिल हुआ तो सेवेंटी टी, ठीक है। तो आठ सात पंद्रह तीन सौ पचास और पैंतीस तीन सौ पचासी, तो ये हो जाएगा three eighty five T upon total time. Total time कितना आएगा, टी फोर टी और टू टी, ये सेवन टी आ जाएगा, ठीक है। तो टाइम से टाइम ये टी से टी कैंसिल हो जाएगा, और इसको जब कहें सात पचे पैंतीस, सात पचे पैंतीस, ठीक है, यहाँ तीन बचा तीन, ये फिर से पैंतीस, सात पचे पैंतीस, तो ये आ जाएगा fifty five metre per second, ठीक है। अब ये बहुत ही आसानी से लग गया। इक्वेशन ऑफ मोशन से आप लगाने जाओगे ना बहुत झंझट होगी, आप लोग एक बार ट्राई करना है इसको इक्वेशन ऑफ मोशन से लगाने की, ठीक है, वहां देखना कितनी झंझट होगी। तो आप कोशिश करो जब इस तरह का कोई क्वेश्चन आए तो आप वीटी ग्राफ से लगाओ, ठीक है। अब देखिए कितनी आसानी से यहाँ पे आंसर निकल के आ गया। अब ये आपको अगर नहीं पता था कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है वो क्या देता है, तो आप जान लीजिए वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है वो आपको डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट दोनों दे सकता है। जब आप वेक्टर सम करोगे तो डिस्प्लेसमेंट देगा, और जब स्केलर सम करोगे तो ये आपको डिस्टेंस देगा, ठीक है। जैसे अभी कोई ग्राफ यहाँ पे निगेटिव में आ जाता तो अगर आपको डिस्टेंस निकालना है तो उसको भी जोड़ दोगे, एज it is जोड़ दोगे, लेकिन अगर आपको डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो इसका एरिया ऊपर वाले के एरिया से घटाना पड़ेगा। बस ये आपको सिंपल याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे स्ट्रेट लाइन मोशन का है। कोई पार्टिकल है रेस्ट से शुरू करता है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेट होता है अल्फा से टी वन टाइम तक, और फिर यूनिफॉर्म रिटार्डेशन होता है, बीटा रिटार्डेशन है इसका टी टू टाइम तक, फिर से रेस्ट में आ जाता है। रेस्ट से शुरू होता है, स्पीड बढ़ते बढ़ते यहाँ पे मैक्सिमम होगी, फिर से रिटार्डेशन शुरू होगा, स्पीड कम होते होते यहाँ पे जीरो हो जा रही है, ठीक है, फिर से रेस्ट में आ जा रहा है। यहाँ डिस्टेंस कवर करेगा एस वन, यहाँ पे एस टू कवर करेगा। अब आपको बताना है वी मैक्स, कि वी मैक्स कितना होगा, T one upon T two का रेशियो बताना है, S one upon S two का रेशियो बताना है, और टोटल डिस्प्लेसमेंट भी यहाँ पे बताना है, ठीक है। अभी देखिए इसमें चार क्वेश्चन है, चारों आप इसको इसके रिजल्ट जो है ना उनको याद कर लेना, ये बहुत सारे क्वेश्चन में यूज होगा, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है, तो बस हम आपको यहाँ पे करा रहे हैं, इसके रिजल्ट आप याद कर लेना तो वो दूसरे क्वेश्चन में काम आएंगे, ठीक है, वो हम आपको याद दिलाएंगे कहाँ काम आना है। तो देखिए अब हम पहले हमको निकालना है वी मैक्स, तो इसको फिर से हम वी टी ग्राफ से लगा रहे हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे एक ग्राफ ड्रा किया है, ठीक है, यहाँ पे एक ग्राफ ड्रा किया है वी टी, ठीक है, ये वी है और ये टी है। टी वन टाइम तक एक्सेलरेट हो रहा है, फिर टी टू टाइम तक रिटार्डेशन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैक्सिमम जब वेलोसिटी आपकी मैक्सिमम हो जाएगी उसके बाद रिटार्डेशन शुरू हो जाएगा, तो टी वन टी टू होगा, तो इसका रेशियो हमको चाहिए और वी मैक्स चाहिए हमको, ठीक है। तो अब देखिए अब यहाँ पे अल्फा की वैल्यू अगर निकाला जाए तो अल्फा क्या है, स्लोप ही तो होगा, जो भी आपका एक्सेलरेशन होगा वो स्लोप होगा। तो स्लोप जो होता है तो D Y by D X होता है, तो डी वाई पे क्या है, वी मैक्स है, ठीक है, वाई एक्सिस पे वी मैक्स है और एक्स एक्सिस पे टाइम है टी वन, तो ये हो जाएगा इक्वेशन वन। अब बीटा इक्वल टू देखा जाए तो यहाँ पे भी हो जाएगा V max, V max upon T two, ठीक है, ये हो गया। अब टोटल टाइम अगर आपको निकालना हो तो क्या करोगे, T one plus T two करोगे, ठीक है। टोटल टाइम के लिए क्या करोगे, T one plus T two करोगे।
अब देखो T one plus T two equal to T होता है, तो टी वन की वैल्यू यहाँ पे रखो, तो टी वन की वैल्यू रखने जाओगे तो क्या होगा, वी मैक्स अपान अल्फा हो जाएगा, ठीक है। टी वन इधर आएगा, अल्फा इसके नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा V max upon alpha plus T two की वैल्यू रखोगे तो V max upon beta equal to हो जाएगा टी, ठीक है। अब वी मैक्स यहाँ पे कॉमन ले लो, वी मैक्स जब यहाँ पे कॉमन लोगे तो ये क्या हो जाएगा, वी मैक्स कॉमन लिया आपने तो ये हो जाएगा one by alpha plus one by beta equal to हो जाएगा टी। तो यहाँ से जब आप वी मैक्स निकालोगे तो वी मैक्स निकल के आएगा, ये one by alpha one by beta उस तरफ जाएगा, तो जब आप उसको ऐड करोगे तो आ जाएगा alpha beta upon alpha plus beta into T. ये रिजल्ट आपको याद रखना है, ठीक है। जब कोई पार्टिकल यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट करे टी वन टाइम तक, ठीक है, एक्सेलरेशन अल्फा हो, फिर टी टू टाइम तक रिटार्ड करे यूनिफॉर्मली रिटार्डेशन हो उसका और उसकी वैल्यू हो बीटा, तो जो मैक्सिमम वेलोसिटी उसकी होगी तो वो हो जाएगा alpha beta upon alpha plus beta into T, ठीक है। ये आपको, ये रिलेशन आपको याद रख लेना है, ठीक। अब आपको निकालना है T one by T two, तो फिर से वही वैल्यू रख दो, टी वन टी टू की वैल्यू यहाँ से निकालो, ठीक है। T one by T two आपको निकालना है, अगर यहाँ जैसे T one by T two है ये, तो टी वन की वैल्यू यहीं से निकाल दो, तो टी वन क्या हो जाएगा, वी मैक्स बाई अल्फा हो जाएगा, तो टी वन की वैल्यू आ जाएगी वी मैक्स बाई अल्फा और बाई टी टू करो तो टी टू की वैल्यू हो जाएगी वी मैक्स अपान ये अल्फा होगा, ठीक है। टी वन की value V max by alpha और टी टू की value V max by beta, तो V max V max cancel हो जाएगा, वीटा ऊपर जाएगा अल्फा नीचे आएगा, तो T one by T two की वैल्यू आ जाएगी वीटा अपान अल्फा, ठीक है। ये आ गया T one by T two की वैल्यू वीटा अपान अल्फा। ऐसे S one upon S two अगर करना है आपको, ठीक है, तो अब एस वन के लिए हम क्या करते हैं, डिस्प्लेसमेंट निकालने के लिए क्या करेंगे, ठीक है, वी टी ग्राफ का एरिया निकालते हैं। तो ये हो जाएगा एस वन, ये हो जाएगा एस टू। अब इसका एरिया निकाल लो, तो S one upon S two आपको करना है, ठीक है, S one upon S two करना है, तो एस वन का ये एरिया हो जाएगा, एस टू का एरिया हो जाएगा, तो वन बाई टू, ठीक है, ट्रायंगल का area one by two base into height, base है आपका टी वन, ठीक है, बेस क्या है टी वन और हाइट है वी मैक्स, ठीक है। तो वी मैक्स की वैल्यू क्या रख सकते हो, अल्फा टी वन रख सकते हो, ठीक है। वी मैक्स की वैल्यू क्या रखते हो, यहाँ से रख दो अल्फा टी वन, ठीक है, तो ये हो जाएगा alpha T one upon S two की वैल्यू वन बाई टू, ठीक है, बेस टी टू है और हाइट है आपका वी मैक्स, ठीक है। तो वी मैक्स की वैल्यू यहाँ से क्या रख सकते हो, ये वीटा इंटू टी टू रख सकते हो, तो वीटा इंटू टी टू। तो अब यहाँ पे one by two one by two cancel हो जाएगा, तो यहाँ पे जो है alpha by beta T one का स्क्वायर अपान टी टू का square, alpha by beta और टी वन का स्क्वायर अपान टी टू का स्क्वायर। अब देखिए टी वन टी टू का रेशियो क्या आया था यहाँ पे, टी वन टी टू का आया था बीटा बाई अल्फा, तो T one by T two का स्क्वायर का आ जाएगा beta square upon alpha square, तो beta square upon alpha square कर सकते हो, अल्फा स्क्वायर से अल्फा कैंसिल, बीटा स्क्वायर से बीटा कैंसिल, तो ये भी आ जाएगा बीटा बाई अल्फा, ठीक है। या यहाँ पे जो वी मैक्स आया था, वी मैक्स की वैल्यू हमने अल्फा टी वन रख दी, तो सीधे वी मैक्स आप रख देते तो V max upon V max, V max V max cancel हो जाता, फिर से आ जाता है S one by S two equal to T one by T two, और T one by T two की वैल्यू अभी आपने निकाला था बीटा बाई अल्फा, तो यहाँ से भी आप बड़े आराम से कर सकते थे। अब टोटल डिस्प्लेसमेंट, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या है, दोनों को ऐड कर दो, टोटल डिस्प्लेसमेंट निकल के आ जाएगा। तो देखिए अभी ये ट्रायंगल ही तो है, तो ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, one by two base into height, base दोनों ले लो T one plus T two, तो ये टी हो जाएगा, तो बेस इंटू हाइट, हाइट क्या है वी मैक्स है, ठीक है, तो ये वी मैक्स हो जाए तो वन बाई टू टी, और वी मैक्स वैल्यू अभी आपने देखा क्या आया था alpha beta upon alpha plus beta into T, तो ये अगर सिंपल देखा जाए तो ये निकल के आएगा one by two alpha beta upon alpha plus beta into T square, ठीक है। ये रिजल्ट भी आप याद कर सकते हो, ठीक है, one by two alpha beta upon alpha plus beta into T square, तो ये हो जाएगा टोटल डिस्प्लेसमेंट। तो देखिए अब रिजल्ट आप देख लीजिए, ठीक है, रिजल्ट मैं आपको इकट्ठे लिख के दिखा देता हूँ। वी मैक्स की वैल्यू क्या निकल के आई थी, alpha beta upon alpha plus beta into T, ठीक है, ये निकल के आया वी वी मैक्स, ठीक है। जब कोई पार्टिकल रेस्ट से शुरू होकर टी वन टाइम तक यूनिफॉर्मली एक्सेलरेट करता है, फिर टी टू टाइम तक यूनिफॉर्मली रिटार्डेट करता है, उसके बाद रेस्ट में आ जाता है, ठीक है। तो वी मैक्स क्या होगा, alpha beta upon alpha beta, alpha beta upon alpha plus beta into T, T one by T two की वैल्यू आएगी बीटा बाई अल्फा, जो डिस्टेंस कवर करेंगे वो S one by S two, ये भी आ जाएगा बीटा बाई अल्फा, ठीक है। टोटल डिस्प्लेसमेंट जो आपका निकल के आएगा तो वो आएगा one by two alpha beta upon alpha plus beta into T square, ठीक है। तो ये चारों रिजल्ट आप ऐसे याद रखो, तो ये अदर क्वेश्चन में यूज होंगे, ठीक है। ये चारों रिजल्ट्स जो हमने आपको बताया यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये आपको याद रखना। ये सिर्फ एक क्वेश्चन है, इसमें चार क्वेश्चन है। आपके एग्जाम में जब भी आएगा तो ये चार चीजें नहीं पूछी जाएंगी, इनमें से कोई एक चीज पूछा जाएगा। तो ये वीटी ग्राफ से हमने लगाया तो बड़ी आसानी से लग गया, वरना आप क्वेश्चन आप मोशन से ट्राई करना, देखना कैसे लगता है। ये क्वेश्चन है आपका रॉकेट फायर का, ठीक है। तो रॉकेट फायर के क्वेश्चन में इसमें आपको दिया गया है कि after 60 second fuel is over, ठीक है। कोई रॉकेट है जिसको फायर किया गया जी बाई थ्री एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ, ठीक है, तो 60 सेकंड बाद इसका फ्यूल खत्म हो जा रहा है। जब फ्यूल खत्म होगा तो उसमें कोई एक्स्ट्रा एक्सेलरेशन नहीं बचेगा, ठीक है, कोई एक्स्ट्रा एक्सेलरेशन नहीं बचेगा, तो क्या होगा, फिर रिटार्डेशन शुरू होगा, क्योंकि ऊपर की तरफ जा रहा है, जी नीचे की तरफ लगेगा, तो रिटार्डेशन कितना लगेगा, जी लगेगा, जी नीचे की तरफ लगेगा। तो इसमें आपको बताना है कि कितनी हाइट तक जाएगा रॉकेट, कितनी हाइट तक जाएगा, वो मैक्सिमम हाइट आपको बतानी है। और time taken by rocket to reach the ground, ठीक है, अब ग्राउंड पर पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, इसका मतलब यहाँ से फायर किया गया, ऊपर गया, यहाँ पे कहीं सिक्सटी सेकंड बाद फ्यूल खत्म हुआ, उसके बाद भी ऊपर जाता था, ऐसा थोड़ा ना कि फ्यूल खत्म हुआ तो तुरंत रुक जाएगा, अरे भाई उसके बाद वेलोसिटी तो और ऊपर जाएगा, तो ऊपर जाएगा, फिर ऊपर जाके फिर नीचे लौट के जमीन पे फिर से आएगा, तो वो कितना टाइम होगा वो आपको बताना है, ठीक है। तो इसको भी हम लोग वीटी ग्राफ से करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वीटी ग्राफ हमने बनाया, ये देखिए वाई एक्सिस पे हमने वी लिया, एक्स एक्सिस पे हमने टी लिया।
तो देखिए आफ्टर 60 सेकंड, यहाँ से यहाँ तक ये 60 सेकंड हो जाएगा, 60 सेकंड पे फ्यूल खत्म होगा, जहाँ पे फ्यूल खत्म होगा वही उसकी मैक्सिमम वेलोसिटी हो जाएगी, ठीक है। एक्सेलरेशन कितना था, जी बाई थ्री, जिससे हमने फायर किया था रॉकेट को। अब फिर जब फ्यूल खत्म हो जाएगा तब जी से रिटार्डेशन शुरू होगा, ठीक है, जी से रिटार्डेशन शुरू होगा। अब यहाँ पे वो मैक्सिमम अपने हाइट पे पहुंच जाएगा, ठीक है। सी पॉइंट जो इसका है, यहाँ पे देखिए सी पॉइंट इसका मैक्सिमम हाइट का है। तो ये दोनों एरिया अगर हम लोग निकाल लें तो आपको निकल के आ जाएगा मैक्सिमम हाइट कितनी होगी, ठीक है। लेकिन अब उसके लिए हमको वी मैक्स भी चाहिए, तो वी मैक्स अगर निकालना हो आपको तो v equal to U plus A T लगा दो। तो v equal to U plus A T, initial velocity zero थी तो यू की वैल्यू हो जाएगी zero plus A T, A की वैल्यू जी बाई थ्री मतलब दस बाई तीन, और टी, टी की वैल्यू सिक्सटी सेकंड तक, तो ये हो जाएगा बीस, बीस दाएं दो सौ, तो वी मैक्स की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी दो सौ मीटर पर सेकंड, ठीक है। वी मैक्स जो होगा वो दो सौ मीटर, तो यहाँ पे रख दो दो सौ मीटर पर सेकंड, ठीक है। अब ये हो गया वी मैक्स। अब क्या करना है, हमको एरिया निकालना है, इन दोनों ट्रायंगल का एरिया निकालेंगे तो मैक्सिमम हाइट आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब एरिया निकालने के लिए हमको बेस पता होना चाहिए, तो ये बेस हमको पता ही नहीं है, ठीक है। ये बेस हमको कहाँ पता है भाई, सिक्सटी सेकंड तो पता है, लेकिन ये हमको कहाँ पता है कि जब फ्यूल खत्म होगा उसके बाद कितनी टाइम तक वो ऊपर जाएगा, तो ये हमको पता नहीं है। तो लास्ट क्वेश्चन में हमको अब क्या बताया था मैंने, पहले यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन था, था उस क्वेश्चन में यूनिफॉर्मली एक्सेलरेशन था, उसके बाद यूनिफॉर्म रिटार्डेशन था। तो वहां पे जो T one by T two की वैल्यू निकल के आई थी वो आया था बीटा बाई अल्फा, ठीक है। T one by T two की वैल्यू क्या निकल के आई थी, beta by alpha. T one क्या था जो एक्सेलरेशन में टाइम लग रहा था, और टी टू क्या था जो रिटार्डेशन में टाइम लग रहा था। तो T one by T two की वैल्यू आई थी बीटा बाई अल्फा, तो यहाँ रख दो, टी वन की वैल्यू सिक्सटी सेकंड दिया है, टी टू आपको निकालना है, और बीटा क्या है जी है, और अल्फा क्या है जी बाई थ्री है, तो जी बाई थ्री को बाई थ्री को थ्री ऊपर चला जाएगा, ये करोगे थ्री, जी से जी कैंसिल, टी की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे ट्वेंटी सेकंड, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेकंड। अब ये क्वेश्चन आप मोशन से भी कर सकते हो, लेकिन बहुत सारा टाइम लगेगा इसलिए हम बता रहे हैं इसको, ठीक है। अब ये आ गया आपका ट्वेंटी सेकंड, ठीक है। अब मैंने आपको बताया था वहां पे कि ये वाला रिलेशन आगे हम यूज करेंगे, ठीक है। ये आप याद रखो, बहुत सारे क्वेश्चन में यूज होगा। तो आप इसका एरिया निकालना, तो ट्रायंगल का area one by two base into height, base कितना है सिक्सटी, हाइट कितना है टू हंड्रेड, तो ये कैंसिल करोगे टू हंड्रेड से हंड्रेड हो जाएगा, हंड्रेड इंटू सिक्सटी हो जाएगा सिक्स थाउजेंड, ठीक है, ये आ जाएगा सिक्स थाउजेंड। अब देखिए इसका अगर एरिया आपको निकालना तो one by two base into height, यहाँ भी करोगे बेस इंटू हाइट। अब देखिए बेस और हाइट सेम है, ठीक है। देखिए हाइट सेम है यहाँ पे, दोनों की हाइट सेम है, बेस सेम नहीं है, बेस ट्वेंटी है, तो बेस इसका कितना कम है वन बाई थर्ड है, बेस भाई कितना है वन बाई थर्ड, इसका सिक्सटी इसका ट्वेंटी है, तो जब बेस वन बाई थर्ड है तो एरिया भी वन बाई थर्ड होगा, तो सीधे इसको कर सकते हो कि टू थाउजेंड आएगा। अगर निकालना चाहो तो वन बाई टू इससे कैंसिल करो, ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से निकालो तब भी टू थाउजेंड आ जाएगा। तो ऐसे करो, थोड़ा टाइम बचाओ अपना, जितना टाइम बचा सकते हो बचाओ, कैलकुलेशन के स्टेप्स आउट करो। तो इसका एरिया कितना निकल के आया टू हंड्रेड, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड, तो टू थाउजेंड सॉरी टू थाउजेंड, तो टोटल कितना आ जाएगा एट थाउजेंड।
यहाँ पे सिक्स थाउजेंड, यहाँ पे टू थाउजेंड, टोटल आ जाएगा एट थाउजेंड। तो ये कितना मीटर ऊपर जाएगा रॉकेट? एट थाउजेंड मीटर ऊपर जाएगा। टोटल हाइट कितनी निकल के आई इसकी, या मैक्सिमम हाइट कहा जाए तो एट थाउजेंड मीटर आएगा, ठीक है। एट थाउजेंड मीटर बाद ये रॉकेट की वेलोसिटी जीरो होगी, उसके बाद ये नीचे आना शुरू होगा। अब टाइम देखो, टोटल टाइम आपसे पूछा है कि ग्राउंड पे आने में कितना टाइम लगेगा, तो टाइम जो लगेगा तो टी वन तो एक्सेलरेट कर रहा है, टी टू टाइम रिटार्डेशन होगा ये ट्वेंटी सेकंड, और प्लस टी थ्री जो टाइम होगा फ्री फॉल की कंडीशन होगी। जब रॉकेट यहाँ मैक्सिमम हाइट पे पहुंच जाएगा उसके बाद फिर से जब ये नीचे की तरफ चलेगा तो ये फ्री फॉल की कंडीशन होगी, तो फ्री फॉल में कंडीशन की जगह ये टी थ्री रखोगे आप, तो टी वन की वैल्यू सिक्सटी सेकंड आपको पहले दी थी, टी टू हमने निकाला ट्वेंटी सेकंड, और प्लस टी थ्री की जो वैल्यू आएगी तो under root two H upon G, ठीक है, under root two H upon G, H कितना है एट थाउजेंड है और जी रखोगे टेन, ये कैंसिल करोगे आठ दूनी सोलह सौ, सोलह सौ का स्क्वायर रूट निकालोगे तो आएगा चालीस, तो ये हो जाएगा साठ प्लस बीस प्लस चालीस, साठ बीस अस्सी चालीस एक सौ बीस सेकंड, ठीक है। रॉकेट को जमीन पे आने पे कितना टाइम लगेगा? एक सौ बीस सेकंड लगेंगे, ठीक है। तो इस तरह क्वेश्चन सॉल्व करो आप, बड़े आराम से लगे। अब इसमें कोई एक चीज पूछा था, दोनों थोड़ा ना पूछा था, या तो मैक्सिमम हाइट पूछी जाती है या time taken by rocket to to reach the ground ये पूछा जाता। तो आप इससे लगाओ ना, वीटी ग्राफ से लगाओ, बड़े आराम से लगेगा। और कहीं भी आप सॉल्व करो तो वीटी ग्राफ लगाओ, अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आए तो वीटी ग्राफ लगाओ, बहुत आराम से आप क्वेश्चन करोगे। अब एक आसान सा क्वेश्चन करना है, तो इसमें एक पार्टिकल है जिसको ऐसे फ्री फॉल कंडीशन में छोड़ दिया गया, ठीक है, तो उसको 18 सेकंड लगता है ग्राउंड पॉइंट पहुंचने में, ठीक है। और दूसरा पार्टिकल है उसको सिक्स सेकंड बाद उसको थ्रो किया जा रहा है नीचे की तरफ, ठीक है, लेकिन उसमें वेलोसिटी दी जा रही है, उसको we velocity से नीचे थ्रो किया जा रहा है आफ्टर सिक्स सेकंड, ठीक है, छह सेकंड के बाद उसको नीचे फेंका जा रहा है। तो उसकी वेलोसिटी पूछ रहा है कि वेलोसिटी कितनी होगी कि दोनों ग्राउंड पे सेम टाइम पे पहुंचे, ठीक है, सेम टाइम पे दोनों ग्राउंड पे पहुंचेंगे। इसको अठारह सेकंड लग रहा है और इसको छह सेकंड बाद थ्रो किया जा रहा है, इसकी वेलोसिटी जीरो थी, मतलब इसको फ्री फॉल कंडीशन में छोड़ दिया गया, इसको भी वेलोसिटी देके छोड़ा गया। तो ये सिंपल क्वेश्चन, इसमें क्या करो आप डिस्प्लेसमेंट बराबर करो दोनों का, ठीक है, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट सेम है दोनों का, यहीं से सेम लेवल से जब दोनों छोड़ा जा रहा है, भले इसकी वेलोसिटी we है, इसकी वेलोसिटी जीरो है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट दोनों का सेम होगा ना, तो डिस्प्लेसमेंट आप इसका सेम कर दो, तो वही लगाओ S equal to U T plus half A T square. तो जब इसमें लगाओगे S equal to U T plus half, तो इसकी वैल्यू यहाँ पे जीरो है, टी कुछ भी रख दो eighteen second plus half A T square, A की वैल्यू वही जी रखोगे और टी स्क्वायर की जगह एटीन स्क्वायर करोगे, इक्वल टू वहां भी यही लगाओ, ठीक है, U T plus half A T square, तो वी टी कितना लगा यहाँ पे ट्वेल्व सेकंड लगेगा क्योंकि छह सेकंड बाद छोड़ा जा रहा है इसको, तो इसको अठारह सेकंड लगेगा, तो इसको बारह सेकंड लगेगा, तो यहाँ पे ट्वेल्व टी करो प्लस हाफ ए की वैल्यू टेन और टी स्क्वायर की जगह बारह का स्क्वायर कर दोगे, ठीक है, तो ये तो हो जाएगा जीरो, ठीक है, इसको करोगे ये हो जाएगा फाइव, अठारह गुणे अठारह इंटू पाँच, अठारह गुणे अठारह इंटू पाँच, और यहाँ पे हो जाएगा ट्वेल्व we plus ये हो जाएगा पाँच, और ये बारह गुणे बारह मतलब बारह का स्क्वायर गुणे पाँच, तो ये यहाँ इस तरफ ले आओ तो एटीन का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का स्क्वायर इंटू फाइव, ठीक है, फाइव कॉमन ले लोगे, ये हो जाएगा ट्वेल्व we.
ठीक है, अब यहाँ पे अठारह का स्क्वायर करोगे माइनस बारह का स्क्वायर करोगे तो अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस के चार हाथे चौदह, अठारह एकम अट्ठारह और चौदह बत्तीस, ये हो जाएगा तीन सौ चौबीस माइनस बारह बारह में एक सौ चौवालीस, ये हो जाएगा ट्वेल्व we, ये हो जाएगा फाइव। इसको माइनस करोगे फोर में फोर माइनस करोगे जीरो आ जाएगा, टू में फोर तो जाएगा नहीं तो ये हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व में फोर को माइनस करोगे तो आएगा एट, ठीक है। यहाँ बचा टू, टू में वन जाएगा तो one, one eighty into five equal to twelve v, ठीक है। अब इसको we equal to निकालना है तो one eighty into five upon twelve, ठीक है। तो इसको ट्वेल्व से अगर कैंसिल करना हो आपको तो क्या करोगे, बारह एकम बारह, बारह पंचे साठ, पंद्रह पचे पचहत्तर मीटर पर सेकेंड। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, a particle is moving along x axis, its position time relationship is t is equal to alpha x square plus beta x, calculate acceleration of particle in terms of v, alpha and beta are constant, ठीक है। अब देखिए इसमें टाइम के रेस्पेक्ट में दिया गया relation alpha x square plus beta x, आपको बताना है एक्सेलरेशन, तो इसमें आप डिफरेंशिएशन करके ही निकाल सकते हो उसको, ठीक है। तो डिफरेंशिएशन सिंपल सा डिफरेंशिएशन है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टी इक्वल टू क्या दिया था, alpha x square plus beta x, तो इसको हम आपको दो मेथड से बताएंगे, ठीक है। इसमें दो मेथड हम आपको बताएंगे, दोनों आपको देखना है। तो देखो पहले क्या करो, differentiation with respect to x करो, तो d t by d x जब करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू अल्फा एक्स, तो two alpha x plus beta x था तो यहाँ पे बीटा हो जाएगा, डिफरेंशिएशन जब इसका करोगे तो बीटा हो जाएगा। तो देखिए d x upon d t क्या होता है, वी होता है, d x upon d t होता है वी, तो d t upon d x क्या होता है वन बाई we हो जाएगा, ठीक है। तो d x upon d t होता है वी, तो d t upon d x हो जाएगा वन बाई we, तो one by v equal to two alpha x plus beta, ठीक है, ये हो जाएगा। तो we equal to लिखोगे तो इसके पावर माइनस वन कर दोगे, ठीक है। या इसको जब वी को ऊपर लाओगे तो ये नीचे चला आएगा, तो बात तो वही है ना, तो इसकी पावर क्या हो जाएगा two alpha x plus beta की पावर माइनस वन हो जाएगा। अब वी आपका निकल के आया यहाँ पे two alpha x plus beta की पावर माइनस वन, इसको फिर से डिफरेंशिएट करो एक्स के रिस्पेक्ट में, तो d v by d x करोगे तो ये क्या होगा, डिफरेंशिएशन में जो पावर होता है वो आगे आता है, तो पावर आगे आ गया, और ये टोटल की power two alpha x plus beta, two alpha x plus beta की पावर माइनस वन एक और करोगे तो माइनस टू हो जाएगा, इंटू फिर से इसका डिफरेंशिएशन करोगे, ठीक है, चेन रूल चलेगा यहाँ पे, तो टू अल्फा एक्स का टू अल्फा हो जाएगा। तो अब देखो अब एक्सेलरेशन का फार्मूला ये वाला लगाओ, ठीक है, a equal to d v by d x वाला, ठीक है। तो a equal to v d v by d x, तो वी की वैल्यू ये two alpha x plus beta की पावर माइनस वन ये हमने कर दिया, और d v by d x की वैल्यू ये निकल गई minus one two alpha x plus beta की पावर माइनस टू। तो देखिए ये दोनों वैल्यू सेम है तो इनका पावर ऐड हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इकट्ठे लिख दिया है two alpha x plus beta की पावर माइनस वन माइनस टू, ठीक है, बस इनका पावर ऐड कर दिया यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा two alpha x plus beta की पावर माइनस थ्री, तो अब ये इतने की वैल्यू हो जाएगी two alpha x plus beta की पावर माइनस थ्री की वैल्यू हो जाएगी we we cube, ठीक है, वेलोसिटी का क्यूब हो जाएगा, क्योंकि वेलोसिटी की वैल्यू क्या थी, two alpha x plus beta के पावर माइनस वन, जब माइनस वन था तब वेलोसिटी we थी, माइनस थ्री हो जाएगा तो यहाँ भी क्यूब करना पड़ेगा, जैसे यहाँ भी क्यूब करो तो यहाँ भी पावर माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है, तो बात तो एक ही है, तो यहाँ पे हो जाएगा बीटा क्यूब, अब ये टू अल्फा बचा रह जाएगा, तो टोटल वैल्यू जो निकल के आएगी तो ये क्या हो जाएगा, acceleration equal to minus two alpha v cube. तो ये निकल के आया जब हमने डिफरेंशिएशन किया था विद रेस्पेक्ट टू एक्स।